हलो व्योर असलाव अलेकुम आज हमारे पर डॉलन सी वाशी मेशीन है आप इसा मोडल नमबर देख सकते हैं DW-170C2 और इसमें हमारे बस प्रॉब्लम यह वाशी मेशीन में कि इसकी जो यह वाली साइड है यह सही वर्क कर रही है और यह जो राइट साइड स्पिनर वाली इस को यहीं प्रॉब्लम नहीं है और अब मैं अगर इसकी स्पिनर वाली साइड चलाओंगा तो अब इसमें आवास सुनेंगे मोटर के इंदर बीहारा इसससों नहीं चल रहा है और मशीन में साउंद देखेंगे आप तो यह सांड आ रहा है और यह हमारा इसमें प्रॉब्लम करेंगे इसमें इसको हम यह सारे खूल लेगे तो विर इसको सारे उपन हो गए है उसके बाद हम इस कवर करने के बाद आप देखेंगे कि यह जो इसका ब्रेक सिस्टम होता है यह इसका टूट चुकी है वायर आप देख सकते हैं हमारे यहां लगी हुई थी जो यह तूड गई है जिसकी वज़ासे यह ब्रेक जो होता है यह के ऐसे पीछे खिचा हुआ है ब्रेक की पोज़िशन कुछ इस तरह होती है तो यह फ्री होता है और यह घूम श्रक्राइब अचुम के अदर वह ये वायर हमारी ठूट गई है ये इसका अप देख सकते हैं प्लास्टिक भी यहां तो तोड़ इसके अंधर यह 약 उसे अदर यह की रियर üçफ हम धूरी हम यह नहीं ले आते हैं जाकर गिन्द रजाएं हैं प्लास्टिक लगावा इसको रिमूव करना पड़ेगा कोई भी बारी क्वेश्कस के मदद से आप इसको रिमूव कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं हमारे इसमें से रिमूव हो गया है तो विए आई इसकी फिटिंग शुरू करते हैं सबसे पहले हम जो यह इसकी जो के ब्रेक में थोड़ा सा कंगेस्टिड होता है क्योंकि यह इसमें जगा थोड़ी कम होती है तो आप यह खोल के भी कर सकते हैं इसली तो यह यह वायर हमारी बैट गई इसकी और अब जो इसका ही जो स्टॉपर है यह भी बिठा देंगे हम तो यह जो प्लास्टिक हमने इसमें से निकाला था यह हम ने बिठा दिया है नए वाले का और मशीन को हमने खोल लिया है यह साइट थोड़ी सी इसकी बाहर निकाल लिए क्योंकि प्लास्टिक इजली नहीं बैठ रह था माँ जगह इतनी नहीं थी कि हम इसको बिठा सकें इसकी वाज़े से हमने मशीन को ओपिन कर लिया है और यहां से हमने इसको बिठा दिया है और अब इसकी यह जो वायर है यह भी बिठा देंगे है कि मायर भी बैड़ गई है और थोड़ा से इसको हम बंद कर देंगे ताकि निकले नहीं इसमें से लिए इसमें इसमें टाइट हो जाएगी तो फिर ब्रेक आप देखें गे इसका किस तरह घृट जाएगा ओ जब यह आप इसको छोड़ देगे तो आपको ब्रेक लग जाएगा तो ब्रेक शुरू करते हैं तो फीर यह पार्ट था इसका यह अहां पे लगाँ में धाण शु और यह तोट चुका है, तो फिर यह वाले जो पार्ट है, यह सेंडूसेंग यही है, तो हम इसको यहाँ पर बिठा देंगे, जितना उपर तक हो सकता है, आप दपा के इसको बिठा दें, तो फिर आप यह किस तरह लगाएंगे, ढखकन को आप खोल लेंगे, इस पिनर के यह लगाते वक्त क्योंकि ये लास सेटिंग है इसकी और ये जो वायर इसमें है इसको हम निकाल देंगे इस वायर का हमें काम नहीं है और वियर एक नेट बोल्ड है जिससे हम इसको कनेक्ट कर देंगे दोनों को आपस में अश्ण को अश्गा night करके इसे अट इत अची तरह टाइट कर दिया है स्यव्य को अधिया है अब अपने डुक कर के देख लेंगे कि हमारा ब्रेक से लग गया और यह डखकन बंद कर दिया मैंने तो यह प्री हो गया बिल्कुल और जैसे घूंटा है और अब डखकन खुलेगा तो यह फॉरण इसका ब्रेक लग जाएगा तो यह यहां तक हमारा काम हो गया अब मचीन को मजीद बंद कर देंगे अपनी तो विर इसको हमने से सारे लगा दिया अब हम मशीन को टेस्ट कर लेंगे तो विर मशीन को अब हम अपनी टेस्ट कर लेंगे यह हमारे टाइमेरे स्पिनर का यह हम गुमा के देखेंगे तो विर अब आप देख सकते हैं इसके आवाज सुन सकते हैं कि इस पिनर हमारा चल रहा है बिल्कुल सही बद्द कर रहा है और जब हम इस डख्तन को खोले में तो यह स्टॉप हो जाएगा तो विर अब हम दुपन करके देखते हैं तो विर अब आप इसका साउंड सुन सकते हैं कि इस पिनर हमारा बिल्कुल साही बद्द रहा है तो विर अगर हमारी वीडियो अच्छी लेगे हो नहीं हमारे चैनल को सब्सक्राइब पीज़े हमारी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए तो विर से बटे में अपना खैल रखेंगा नाफिज